यूट्यूब सोट से जो आपको यहाँ पर दिख रहा है 52 मिलियन व्यूज गेन किये हैं इस चैनल ने 4 मिलियन लाइक आए हैं 57,000 सब्सक्राइबर भी गेन हुएं कितने दिन में सिरफ 28 दिन में इस चैनल पर जो आप देख रहे हो 8 मिलियन व्यूज आए हैं शोट से व्यूज आए हैं सारे के सारे साड़े 5 लाइक लाइक से इस पर 32,000 सब्सक्राइबर भी गेन हुआ है और इस चैनल पर जब आप देखोगे नहीं यहाँ पे 10-15 व्यूज आ रहे थे भाई यूट्यूब सोट से 10-15 व्यूज आ रहे थे जो हम आपको इस वीडियो में डिसकस करने वाले हैं वो ट्रिक हमने यूज किया है इस चैनल पर देख रहे हो आप यहां से व्यूज इंक्रीज होना स्टार्ट होगे हैं उसके बाद थोड़ा स वीडियो वाईरल होने लग जाएगी और इस वीडियो में हमें वाईरल ट्रीक ही बताने वाले है कि कैसे यूट्यूब सोट वाईरल होते हैं तो आपको क्या करना है नहीं लास तक यूज नहीं किया तो अभी की अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दो क्यार बहुत ही करने वाले हैं YouTube Source है क्या कई लोगों को नहीं पता होगा यार तो यह beginners के लिए वीडियो है जिनको YouTube Source का पता ही नहीं है और वह शुरू करना चाहते हैं कि अपना एक Source Channel बनाए उसको grow करें जल्दी से जल्दी views gain करें ताकि जब भी YouTube की जो monetization policy है जो Source के लिए आने वाली है कि 10 million views अगर आपने 90 दिन में कर लिए हैं तो आपके Source add revenue start हो जाएगा तो यह आने वाला है 2023 में तो अभी सही तैयारी कर लेते हैं अभी channel को पूरा set कर लेते हैं वाइरल ट्रिक भी आपको बताएंगे सबसे पहले क्या है YouTube Source उसके यूटीब source आपको कैसे बनाना है उसके बाद monetization का क्या सीन है यार monetize हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं अभी हो रहे हैं अभी हो रहे हैं और अगर अभी हो रहे हैं तो उससे earning कितनी हो रही है तो इसका हम earning proof भी दिखाएंगे आपको कि अगर एक वीडियो पर 5 million views आ रखे है मतलब 50,000,000 views आ रखे हैं 20,000,000 views आ रखे हैं उसके यूटीब source में अभी कोई भी creator कितना रुपए कमा रहा है ठीक है उसके बाद हम बात करेंगे यूटीब source की viral trick की और इसमें है ना बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़े मैं आपको बताने वाला हूँ कि कौन से hashtags यूज करने हैं आपको और यूटीब source का algorithm क्या है यूटीब source कैसे यूटीब promote करता है आपको क्या करना पड़ेगा कि आपकी YouTube source में YouTube प्रमोड करें source feed में भेजे ठीक है तो सबसे पहले बात करते हैं YouTube source है क्या आप YouTube की जब भी app open करते हो आपको यहां पे एक YouTube source का sign ऐसे ऐसे बना ह डेघ कलर को उस पे जब आप click करते हो तो वीडियो जाती जातीएं थो ऊफर यूट сог यूट्यूभ जब से आया है तब से YouTube फे जो लोगों का का टाइम सपेंड करने का जो एवरेश था जैसे पहले अगर मिनट था तो डबल से भी जादा हो गया है मतलब लोग अब जो 10 मिनट यूट्यूप चलाता था वह ऐसे शोट्स को स्वाइप करते करते 20 से 25 मिनट चलाते रहते हैं आपको कॉमेंट सेक्षिन में बताना है कि जब आप सोट्स एक बार देखने लग जाते हो तो कितनी देर त टीन इस्टेग्रम अगर कोई चलाता है तो िस्टेग्राम की एक होती है वो भी एक तरीके से सोटसी हैशिए तो यहां पर लेको YouTube Youtube सोटाइब को बनाना कैसे देखो दो तरीके कि वो होते हैं एक लॉंग होती है सोट में कब जाएगी इस तरीके हिसलों वीडियो दिना उसका प्वीमेट क्या रहता है एक रेक्टेंगलर वीडियो रहती हिसका एसपक्ट रिशो रहता है बन रहा है जैसे मैं यह विड़ियो विडियो को स्रॉधिव कॉंटेंट अगर मैं मीबान को ऐसे कर दूँगा इस प09 ح sujet वह विडियो बोलते हैं इसको हो क cleanup जो बिज्गोंटरम डियो में हो जाएगी लेकिन इसकी एक duration है जैसे long form video तो सारी होती है कितनी भी duration हो सकती है अगर आप इस तरीके से video को record कर रहे हो चाहिए वो 10 seconds की हो चाहिए वो 10 घंटे की हो वो long form में ही है लेकिन shorts में चीज है कि अगर आपके वीडियो की duration एक मिनट से जाधा चली गई है तो वो shorts वो आपको एक मिनट से कम ही रखनी है और duration भी क्या रखनी है यह भी हम बात करेंगे जो हम लास्ट में वाइरल ट्रिक बताने वाले हैं उसमें बात करेंगी कि आपको अपनी वीडियो की duration क्या रखनी है कितने सेकेंड कि शोट्स बनानी है जो वाइरल होते हैं वह कौन से सोट्स होते है ठीक है तो कैसे बनाना आपको सीधा इस तरीके से रख सकते हो इसमें दो तीन रेक्टेंगल नहीं है वो एक तरीकी से स्क्वेर फॉर्मेट में चीजें हो जाएंगी ठीक है उसके बाद देखो जो मैंने आपको मोनेटाइजेशन का बताया था तो देखो यूट्यूब सोट्स मोनेटाइज होगा जिन चैनल्स पे 90 दिन में 10 मिलियन से ज्यादा रुपय कमाई है इस वीडियो ने 15 रुपय वाह मज़े आ गए यार 15 रुपय कमा लिए 2 मिलियन व्यूज पे उसके बाद देखो यह वीडियो कहां गई है शोट्स फीड में 87% ट्रैफिक आया है और अभी भी अगर आप देखोगे ना तो यह देख रहे हो आप नंबर दि चुके हैं नीचे एक और स्क्रिंशोट लगा हुए 53 लाख व्यूज आ चुके हैं इस शोट्स पे देख रहे हो आप 13,000 सब्सक्राइबर हैं पैसे कमाई शोट्स ने 55 रुपय लेकिन जो मैं यह बता रहा हूँ आपको 90 दिन में 10 मिलियन व्यूज यह आने वाला है अभी जाया नहीं है तो जब यह आ जाएगा न उसके बाद यह अर्निंग कहीं जादा हो जाएगी क्योंकि व्यूज तो बहुत ज़ादा गेन कर रही हैं वीडियो लेकिन अर्निंग नहीं आ रही है तो अर्निंग बाद में स्टार्ट होगी जब यूट्यूब सोट्स मॉनेटा एलगोरिधम क्या है इसका टाइमिंग क्या रखनी है आपको कितने डूरेशन रखनी है वीडियो की और वीडियो कब अपलोड करनी है वीडियो कब अपलोड करनी है यह भी हम इस वीडियो में बताएंगे उसके बाद आपको कौन से हैस्टेक्स यूज करने है जो वाइरल कोई short video देख रहा है आपका एक channel है उस पर short video देख रहा है उस वियर को अगर आपने कोई long video भी बना दिये बहलों जो मैंने आपको बताई थी पहले horizontal video भी अगर आपने बनाई है तो अगर आपकी short video पर 10 उसका भी link हम description लगा देंगे उसमें क्या बात हुई थी कि हमने यह जो इन दोनों के bridge हमने जो बंद कर रखा था ना वहमने क्या कर दिया स्टार्ट कर दिया है और इसकी आप फर्स स्टे स्टार्ट हुई थी और अभी वीडियो का 90% time spend करता है देखो यार शोट बहुत अपलोड हो रहे हैं इतने सारे शोट अपलोड हो रहे हैं तो जो duration है 90% जरूरी है जो आपकी average view duration होगी ना आप जब भी शोट अपलोड करोगे आप यह देखो कि यार मेरी average view duration कितनी आ रही है अगर आपकी 90% नहीं जहां पर उसको थोड़ा engaging लगेगा ना start ऐसे करना है कि वह रुक जाए बंदा जैसे हम इस वीडियो का स्टार्ट कर रहे हैं उसी तरीके से आपको average view duration पहले से ही YouTube बताता है कि आपके शोट पे कितना आ रहे है अगर आपके शोट पे व्यूवर 15 सेकंड रुक रहे है ना तो आपके नई जो सोट भी अप्लोड करोगे ना उनको 15 सेकंड करना है क्योंकि 15 सेकंड करोगे क्योंकि आपके content पे average कोई भी यूजर 15 सेकंड रु मुझ जाए क्योंकि आप यह मत सोचो कि यार यूट्यूब पे ज्यादा लोग आएंगे तो हमारे लिए वही वीडियो हम लेके आएंगे उसके बाद देखो टाइमिंग क्या क्यों जरूरी है अब देखो यार सोच में यह एक प्रैक्टिकल नहीं है चीज लेकिन हमने यह देखा है कि कई बार हमने अपलोड किया सोच जैसे मैंने किया नो बजे अपलोड एक सुबह नो बजे मैंन यही शोट्स है ना दो बजे अपलोड किया तो पैर में दो बजे अपलोड किया इस पे आ गए 10,000 व्यूज एक हमने शोट्स अपलोड किया साड़े चार बजे साड़े च्यार बज़े की जो टाइमिंग है यार वो बहुत जरूरी है बहुत अच्छी टाइमिंग है यह साड़े च्यार बज़े की और जो रात के साड़े साथ बज़े की टाइमिंग है वो भी अच्छी है अगर आपको अपने सोट्स डालने है तो और आप है न यह ट्रा लगाया है या दो घंटे लगाए है तो उसमें चार वीडियो में देखा है जो मैं आपको दिखाए भी पचास मिलियन व्यूज आए तब आपको बता रहा है अभी मैं आपको सब्सक्राइब किता हो फिवे निपेन पहले करें के लिए सॉनी in वाले हैं अपने हैस्टेग्स तो मैं आपको ज्यादा हैस्टेक्स नहीं बताऊंगा मैं आपको थीन हैस्टेक्स बताऊंगा वैस तीन हैस्टेक्स बताऊंगो जो आपको अपनी हर वीडियो के टाइटल में यूज करना है और जो description है न और जो टैग्स हैए सोट्स में है यार ये इतना मैटर करता ही नहीं यह समझतند आप यह चीजे दिभी मैटर नहीं टिश है China 500 प्रेसे 5% मिमेर नहीं करते है अगर आप उसका description लिखा है tags लिखा है या नहीं लिखा है क्योंकि सबसे ज़्यादा जरूरी क्या है उसका title है और title में है source में कभी भी keyword stuff नहीं करनी है कि यार मेरे को YouTube सर्च के लिए वीडियो थोड़ी ना बना रहे हो आप source source तो YouTube खुड पूश करेगा खुड users को दिखाएगा तो जिस वीवर को जो टाइटल अच्छा लगेगा वही देखेगा और टाइटल का मैंने जो कॉपी पेस्ट वाली मोटिवेशन वाली वीडियो बनाई थी ना उसमें मैंने बताया भी था कि title thumbnail क्या होता है तो इसमे मैंने टाइटल में तो लिख दिया तीन चैर व्यूज आते हैं व्यूज कैसे बढ़ाएं लेकिन आपको जो वीडियो के अंदर जो हम टेक्स्ट लिखते हैं जब सोट्स अप अपलोड करो गया तो वहां पर टेक्स्ट का उप्शन आता है यह लिखा हूँ आता है ऐसे उस बाद देखाई तो robi बचते तीन एक ताहूं कि टीन हैस्टेक से यह जो सबसे थांजिक क्रेंट है और गशारणर और मैं स्टार्ट वाइरों और can you do यह तीन हैश्टेक्स लगाने आपको यारो oh timing वह जरूरी है tapping आपको देख अप्लोड करना है आपकी शोट्स जरूर्स वाल रोगी और स्टार्टीं करनी ना देखो मैं आपको एक अच्छा तरीका MRC बताता हूं पहले ना मैने पहले भी ज्माइर वीडियोज में इत्ना काम नहीं करूब जाते हैं आपको में से guaranteed जैता हूँ अगर आपने यह method यूज कर लिया ना तो 30 से 40 source आपके आराम से वाइरल हो जाएंगे और इस वीडियो के comment section में बताना है यार कौन source source बनाना start कर रहा है facts से related बना सकते हो celebrity से related बना सकते हो news से related बना सकते हो cricket का world cup पा रहा है उससे बना सकते हो और cricket मैंने एक वीडियो बनाई थी कि कैसे आप पैसे कमा सकते हो copy paste का ही काम है उस वीडियो को भी देखना है इस वीडियो को खतम होते ही ठीक है वह वीडियो में यहां पर में पर लगा दूंगा तो यहां पर भी आप क्लिक करके सीधा उस वीडियो पर कलिक करके देह सकते हो वीडियो तो तो टेंक च्राइव लाहा रहो और इस वीडियो को लाक करो कोमेंट करो और यहां बहुत मज़ा रहा है और को出去 ने को यहां कि आप पार's है नेल